ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो सिंह यानी कि लियो के लिए अति विशेष है, क्योंकि ये वीडियो है 19 से 25 अगस्त के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। मेरा जो आ, साप्ताहिक राशिफल होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा बहुत तेज़ गति से भागते हैं, नवग्रहों में से सबसे तेज़ भागते हैं। केवल सवा दो दिन में, ढाई दिन में इसके आसपास राशि उनका उनकी बदल जाती है। चंद्रमा मन के कारक होते हैं और उनकी विशेषता ये होती है कि जिस भाव में जाते हैं उसको एक्टिवेट कर देते हैं। इसीलिए आपकी डे टू डे एक्टिविटीज़ पर चंद्रमा का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है। आ, क्या अच्छा क्या बुरा हो सकता है, किन चीज़ों से बचा जा सकता है, इन सब की विवेचना करने का मैं प्रयास इस साप्ताहिक राशिफल में हमेशा की तरह करूंगा। यदि आपकी लग्न राशि सिंह है या आपकी चंद्र राशि सिंह है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताऊंगा। शुरू करते हैं। सर्वप्रथम चंद्रमा आपके सप्तम भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे। ये होगा 19 तारीख को शाम के 7 बजे। चंद्रमा का सप्तम में आना न्यूट्रल होता है। अब अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर ये खुद सप्तमेश के साथ है, शनि के साथ। आ, तो यहाँ पर जो लोग बिजनेस करते हैं उनको बहुत लाभ होगा। और चंद्रमा पर बहुत ग्रहों का प्रभाव है। शनि के साथ बैठे हैं, बुध की दृष्टि, शुक्र की दृष्टि, सूर्य की दृष्टि। अब सूर्य की दृष्टि क्या बताती है कि सूर्य की जब पूर्ण पूर्ण किरणें चंद्रमा पर पड़ेगी तो क्या होगा, पूर्णिमा योग बनेगा। और सप्तम में पूर्णिमा योग यानी कि आपका नाम बन सकता है, पहचान बन सकती है। बारहवें घर के स्वामी है, विदेश संबंधित बिजनेस करते हैं तो लाभ होगा। लेकिन यही बारहवें घर के स्वामी क्योंकि लग्न को देख, यहाँ से लग्न को देखेंगे तो आपका खर्चा भी थोड़ा सा बढ़ सकता है। लेकिन यहाँ पर जैसा मैंने कहा प्रभाव बहुत है, तो बुध भी देख रहे हैं और बुध वक्री हैं कि जो बुध है वो वक्री हैं और आपके धन स्थान और लाभ स्थान के स्वामी हैं, यानी कि कोई रुका हुआ पैसा था वापस आ सकता है, आ, कोई पैसा डूब गया था उसमें से कुछ रिकवरी हो सकती है। और स्पेशली बिजनेस में अगर कुछ लॉसेस हो गए थे तो उसकी रिकवरी हो सकती है। शुक्र की दृष्टि है और शुक्र क्या है, शुक्र आपके लिए तीसरे घर और आपके लिए दसवें घर के स्वामी है। कार्यक्षेत्र में रिकग्निशन और तीसरे भाव के स्वामी का प्रभाव चंद्रमा पर, यानी कि हिम्मत रहेगी, पराक्रम रहेगा, आगे बढ़ने की पूरी क्षमता रहेगी। तो सब अच्छा है। बस ध्यान ये देना है कि शनि वक्री हैं और बुध वक्री हैं और दो वक्री ग्रहों का प्रभाव चंद्रमा पर है, यानी कि डिले होंगी चीज़ें, थोड़ा सा सब कुछ बंधा बंधा सा लगेगा। आपको लग तो रहा होगा कि चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, लेकिन at a very slow pace, यानी कि थोड़ा सा बंधन योग इसको आप एक प्रकार से अपने लिए मान मान सकते हैं। शनि और चंद्रमा साथ में है, विष दोष बन रहा है। मैरिड लाइफ का ध्यान दीजिएगा और मैं ये कहूँगा कि थोड़ा कभी कभी उदासीनता आ सकती है आपके अंदर, आ, उसमें भी ज़्यादा अतीत में मत जाइएगा, क्योंकि अगर अतीत में चले गए उससे निकलना असंभव होगा। आ, गुरु से केंद्र में है तो गजकेसरी योग भी बन रहा है। कार्य क्षेत्र में अपने कार्यों पर फोकस कीजिएगा ताकि नकारात्मकता से दूर रहें। नवांश कुंडली कह रही है नई संभावनाएं इस टाइम पे खुलती हुई दिख रही हैं जीवन में। दशांशा कुंडली कार्य क्षेत्र में ठीक है, लेकिन बिजी बहुत रहेंगे, एग्जॉस्टेड हो जाएंगे। बिजनेस की जहाँ तक बात है, स्टेबिलिटी तो दिख रही है, लेकिन क्योंकि शनि वक्री है, चंद्रमा के साथ है, सब ठीक है, लेकिन आ, अचानक से कोई निर्णय मत लीजिएगा और बिना पढ़े लिखे कोई डॉक्यूमेंट साइन मत कीजिएगा। लव लाइफ ठीक है, कोई बहुत बुरा नहीं दिख रहा, बल्कि सकारात्मकता ही दिख रही है। वैवाहिक जीवन एक बोरिंगनेस सी आती हुई दिख रही है, तो चीज़ों को बदलिएगा, नयापन लाइएगा। स्टूडेंट्स, आपके कार्य पूर्ण होते हुए दिख रहे हैं, अच्छा समय है। सेहत, आ, आपको किडनी और गॉल ब्लैडर की कोई प्रॉब्लम है, नसों की कोई प्रॉब्लम है तो ध्यान दीजिएगा। सर्वाष्टक में भाग्य स्थान बलि है, ये बहुत अच्छी चीज़ है। भाग्य स्थान का बलि होना, चंद्रमा पर इतने ग्रहों का प्रभाव, कोई अटका कार्य पूर्ण हो सकता है, कोई रुकी हुई या पुरानी इच्छा पूरी हो सकती है। 21 तारीख रात के 8 बजे चंद्रमा आ जाएंगे अष्टम भाव में और 23 तारीख रात के 9 तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का अष्टम में आना आ, बहुत अच्छा नहीं होता। विपरीत राजयोग बनाएंगे और राहु का प्रभाव, यानी कि विपरीत राजयोग चंद्रमा का मैं हमेशा कहता हूँ बहुत कोई विशेष फल देने वाला नहीं होता, लेकिन क्योंकि राहु है और अष्टम भाव है, यानी कि अचानक से कोई कार्य अगर आपका अटक रहा था तो उसमें अचानक से आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। आपकी हिडन सोर्सेज ऑफ इनकम है उसमें बहुत तेज़ी होगी। और विदेश के स्वामी है चंद्रमा और राहु के साथ बैठे हैं, यानी कि विदेश से लाभ आएगा, विदेश संबंधित कार्यों में सफलता मिलेगी। विदेश जाने का प्रयत्न कर रहे थे बहुत टाइम से, कुछ नहीं रास्ता मिल रहा था, वहाँ पे भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त होगा। तो ये हफ्ते का मध्य भाग भी अच्छा है। बस पुनः कहूँगा, यहाँ पर भी कहा था इम्पल्सिव नहीं होना। अष्टम भाव चंद्रमा को इम्पल्सिव करते हैं, यानी कि आपको इम्पल्सिव करते हैं, यानी कि मन को इम्पल्सिव करते हैं। और राहु भी हैं, जल्दबाजी, लालच, एडिक्शन सारी चीज़ें रहेंगी। तो इन सब पर ध्यान देना है, इन सब पर कंट्रोल करना है, अपने वासनाओं पर कंट्रोल करेंगे, अपने इच्छाओं पर थोड़ा कंट्रोल करके रखेंगे तो अच्छा रहेगा। कोई फाइनेंशियल बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। नवांश एक चीज़ है, क्योंकि दसवें से अष्ट ग्यारहवें में है और दसवें के भाव, दसवें भाव के स्वामी शुक्र से अष्टम में है। जो लोग जॉब चेंज करने का प्रयत्न कर रहे थे, अचानक से कोई नया ऑफर आ सकता है या बात आगे बढ़ सकती है। नवांश कुंडली अभी जो मैंने कहा, अचानक से कुछ मत कीजिए, यानी कि कोई भी रिस्क या कुछ भी इम्पेशेंट होकर, इम्पल्सिव होकर नहीं करना। दशमांश कुंडली कार्य क्षेत्र में सब ठीक है, बस अपने कार्य पर फोकस रखिएगा, किसी को अपने कार्य में दखल अंदाजी नहीं करने देनी। बिजनेस अच्छा है, लेकिन बहुत शॉर्टकट्स ले रहे हैं, उनको ठीक कर लीजिए, वरना ये जो छोटे छोटे आप शॉर्टकट्स ले रहे हैं ना, आगे चलकर बहुत महंगे पड़ेंगे। लव लाइफ सब ठीक है, लेकिन एक एक नया विजन रखना पड़ेगा, एक नई सोच रखनी पड़ेगी। ऐसा लग रहा है कि थोड़ी सी प्रॉब्लम वहाँ पर हो रही है। वैवाहिक जीवन अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं दिख रही, पेशेंस दिखानी पड़ेगी। आ, बस पेशेंस अगर खोई तो प्रॉब्लम हो सकती है। स्टूडेंट्स एक मैच्योरिटी की कमी दिख रही है, थोड़ा सा यहाँ पे चीज़ों को मैच्योरली हैंडल कीजिएगा। सेहत की बात है, इन्फेक्शंस, आँखों के रोग, दांतों के रोग और प्राइवेट पार्ट से जुड़ी प्रॉब्लम्स। सर्वाष्टक में आपका नवम भाव अत्यंत बली है, ये बता रहा है कि भाग्य का साथ आपको हफ्ते के मध्य भाग में भी पूर्ण मिलेगा। तेईस तारीख रात के नौ बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके नवम भाव में। इससे एक दिन पहले बुध का भी गोचर हो चुका होगा और वो आपके बारहवें घर में चले जाएंगे और सप्ताह के अंत तक उनका जो आ, गोचर है वो यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का नवम भाव में आना ठीक होता है, कोई बुरा नहीं माना जाता। बारहवें घर के स्वामी है, पुनः विदेश संबंधित चीज़ों में आपको लाभ मिलेगा। बुध वक्री हुए और केंद्र संबंध चंद्रमा से बनाए हुए हैं। जब भी ऐसा होता है तो व्यक्ति कभी-कभी थोड़ा सा दूसरों के बहकावे में आ जाता है, तो यहाँ पर ध्यान बस यही देना कि दूसरे के बहकावे में नहीं आना, दूसरे की बातों से इन्फ्लुएंस नहीं होना, अदरवाइज ये समय अच्छा है आपका। शनि की दृष्टि है, विषदोष बना रही है। पिताजी से संबंध पर ध्यान दीजिएगा। अगर आपके पिताजी की सेहत खराब चल रही है तो भी ध्यान दीजिएगा और अपने बॉसेस से भी संबंधों पर ध्यान दीजिएगा। अदरवाइज ठीक है। शनि आपके छठे घर के स्वामी हैं, चंद्रमा को देख रहे हो, चंद्रमा भाग्य स्थान में है। कोई लीगल कार्रवाई चल रही थी, लीगल केस चल रहा था या कुछ भी लीगल कंपल्शन थी, उसको सॉल्व करने के लिए भी समय आपका अच्छा ही है। लग्नेश यानी कि सूर्य से नवम भाव में है। हफ्ते के अंत में घर में कोई धार्मिक अनुष्ठान कराने का मौका मिल सकता है या फिर किसी धार्मिक जगह पर जाने का मौका मिल सकता है। कोई धार्मिक व्यक्ति के भी संपर्क में आने का मौका मिल सकता है। नवांश कुंडली ठीक है, थोड़ा क्रिएटिव रहिए, अपनी क्रिएटिविटी को टच कीजिए। दशांश कुंडली, कार्य क्षेत्र में सब अच्छा है, बस एक ही प्रॉब्लम है कि आप कहीं ना कहीं अपने आप को चेंज नहीं कर पा रहे और ये समय है जब आपको चेंज करना पड़ेगा। बिजनेस कुछ नया मत कीजिएगा, अदरवाइज ठीक है, जैसा चल रहा है चलने दीजिए। लव लाइफ सौम्यता वाणी में रहेंगे रहेगी तो बहुत अच्छा है। जहाँ क्रूरता, जहाँ इवन व्यंग्यात्मकता आ गई, वहीं पे प्रॉब्लम। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। यहाँ पर उन चीज़ों पे लड़ाई होगी जो निंदनीय होंगी, मतलब कि जिन पे लड़ाई करने की कोई आवश्यकता नहीं है। पेटी इश्यूज पे लड़ाई हो सकती है। प्रॉब्लम जरूरी कि पेटी इश्यूज ही हो, कभी कभी होता है कि ऑलरेडी दिक्कत चल रही है और उसमें कोई हल्की सी बात हो गई, वो फिर सारा गुस्सा वहीं निकल जाएगा। तो ऐसा यहाँ पे दिख रहा है। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, ठीक है, लेकिन आप बहुत बड़ा सोच रहे हैं जिसमें कोई गलत नहीं है, लेकिन आ, आगे सोचने के चक्कर में अगर आप अपना बेस वीक कर देंगे प्रॉब्लम होगी। तो अपने बेस को तैयार रखिए, अपनी तैयारियों को और स्ट्रॉन्ग कीजिए। सेहत की जहाँ तक बात है, नसों के रोग, गले के रोग, आ, सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान बली है। अचानक से पैसा तो आ ही सकता है। आ, अगर आप बहुत टाइम से कोई इनकम अपनी बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे तो उसकी नई अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। उपाय के स्वरूप में आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करना है। उस जल में कुछ अक्षत डाल लीजिएगा पहले, थोड़ा सा दूध की बूंदें भी डाल सकते हैं। और जब आप सूर्य देवता को जल अर्पण कर रहे होंगे तो ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करना है और उसके बाद शिव चालीसा का एक बार पाठ करना है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।